दोस्तों, यहाँ पर आप काफ़ी सारे मोबाइल के फोल्डर देख रहे होंगे। ये सभी के सभी फोल्डर ख़राब हो चुके हैं। इनमें आज कमाल के एक्सपेरिमेंट मैं करने वाला हूँ। और एक चीज़ बता दूँ, जब से मैंने मोबाइल रिपेयरिंग करना स्टार्ट किया तब से लेके आज तक लगभग 300 से ज़्यादा मोबाइल के फोल्डर चेंज कर चुका हूँ। सिर्फ फोल्डर की बात कर रहा हूँ, रिपेयरिंग तो मैं काफ़ी सारे मोबाइल के कर चुका हूँ, बट फोल्डर लगभग 300 से ज़्यादा मोबाइल के फोल्डर चेंज कर चुका हूँ। पर डे दो या तीन मोबाइल के फोल्डर चेंज होते ही हैं। तो लगभग बहुत सारे फोल्डर आ, मैं फेंक चुका हूँ, लेकिन ये कुछ फोल्डर मैंने रखे हुए हैं, वो इसलिए क्योंकि यहाँ पर काफ़ी सारे मोबाइल रिपेयरिंग के लिए हमारे पास आते रहते हैं। कुछ कुछ मोबाइल्स ऐसे भी आते हैं जिनमें Display का कनेक्टर टूटा रहता है, बिल्कुल ब्रेक हो जाता है, तो उनको है ना रिप्लेस करना पड़ता है। इसलिए यहाँ पर हम पुराने फोल्डर से वो कनेक्टर निकाल के लगाते हैं, इसलिए इन फोल्डर्स को हम रख लेते हैं ताकि कनेक्टर काम आ सके। और काफ़ी बार इनमें कुछ लाइट्स भी होती हैं, अंदर लाइट्स होती हैं जिनको हम रिप्लेस कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, रिप्लेस कर सकते हैं। काफ़ी मोबाइल ऐसे आते हैं जिनमें Display सही रहती है लेकिन लाइट का इशू रहता है, तो लाइट को भी हम चेंज कर सकते हैं। तो वही एक्सपेरिमेंट्स आप, आपको करके दिखाऊंगा कि ये Display के अंदर क्या क्या चीज़ें होती है, क्या हम उसकी लाइट का यूज़ दोबारा से कर सकते हैं या फिर किसी और प्रोजेक्ट में। जी हाँ दोस्तों, तो एक फ़ोल्डर है मेरे पास यहाँ पर, इन्हीं में से कोई एक फ़ोल्डर मैं चूज करूँगा जिसमें आपको पूरा खोल के दिखाऊंगा कि इसमें कितनी लेयर्स होती हैं और उसमें लाइट्स कितनी लगी हुई रहती हैं और क्या हम उन लाइट्स का है ना जला सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहले आ, ये इस तरीके से टूटा हुआ था तो इसकी एक लेयर यहाँ पर निकल चुकी है। इसमें इसमें भी एक दो लेयर ऑलरेडी होती हैं। ये पोलराइजर होता है और एक दो लेयर इसमें होती है। ये मेन शीशा, इसके पीछे पोलराइजर लगा हुआ रहता है। पोलराइजर की वजह से आपकी Display दिखती है। अगर ये पोलराइजर हट जाए तो Display बिल्कुल वाइट हो जाती है। अगर आ, आ, मैंने कभी आपको दूसरे चैनल में जिक्र किया था कि मैं आ, पल्सर के डिजिटल मीटर जब रिपेयर करता हूँ तो यहाँ पर है ना काफ़ी बार Display इसकी ख़राब हो जाती है, तो उसमें पोलराइज़र आप इस वाले को भी लगा सकते हैं। अगर आप ध्यान से निकालें तो ये जो पोलराइज़र है आप उसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो गाइड तो कर दिया मैंने। अब बात करेंगे इसमें लेयर्स कितनी होती हैं। दो लेयर्स तो इसमें होती है, दो तीन, दो या तीन लगभग हैं। हाँ, एक फर्स्ट वाली ये शीशा है, ये शीशा इसके बीच में पोलराइज़र लगा हुआ है, तो तीन लेयर होगी और इसके बाद भी बहुत सारी लेयर्स होती हैं। अब ये देखिए, एक लेयर ये होती है यहाँ पर, ये इसको हम लेयर नहीं कहेंगे, इसको हम इसी का बेस कहेंगे। ये आपका टिन टिन टाइप का रहता है, ठीक है, ये मेटल का होता है। ये सबसे लास्ट वाला बेस होता है। उसके बाद भी बहुत सारे यहाँ पर लेयर्स होती हैं। एक लेयर ये होती है, एक ये होती है, एक ये होती है, एक ये होती है और एक लेयर हमारी, इसमें भी दो लेयर्स हैं, इसमें भी दो लेयर्स होती हैं। पूरी हम सभी को निकालेंगे और एक एक करके गिनेंगे। और लाइट जो होती है, लाइट यहाँ पर इसमें लगी हुई रहती है। आपको मैं दिखाना चाहूँगा, ये लाइट्स होती हैं, बहुत सारी लाइट्स हैं। अभी आपको मैं ये इनको जला के भी दिखाऊंगा, बस इसका पत्ता न कटे इस बात का हम ध्यान रखेंगे।
देखिए ये लाइट होती है और इसी का जो लाइट का इफेक्ट है वो पूरे स्क्रीन पे पड़ता है। लाइट सिर्फ एक कॉर्नर पे होती है, उसका पूरा इफेक्ट पूरे स्क्रीन पे पड़ता है इन्हीं, इन्हीं लेयर्स की वजह से। इसमें रिफ्लेक्टर वगैरह लगे हुए रहते हैं। तो चलिए मैं आपको लाइट का ही पूरा बता देता हूँ। सबसे पहले मैं इस पत्ते को अलग कर लेता हूँ और लाइट वाला जो पत्ता है उसको हम यहाँ पर, यहाँ पर डिसहोल्ड, चलिए इसको हम लेयर को हटा के लाइट वाले पत्ते को करते हैं। देखिए आ, ये जो अलग से पत्ता लगा हुआ है ये लाइट के लिए लगा हुआ है। चलिए इसको हम अलग कर लेते हैं इस तरीके से और इसी से हम कुछ कमाल के एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं, ठीक है। और यहाँ पर एनोड और कैथोड देख लेता हूँ मैं। आ, सबसे लास्ट वाला एनोड है और बाकी हमारे कैथोड्स हैं, यानी कि ये प्लस, सॉरी प्लस का है, बाकी माइनस के हैं। तो आ, सबसे पहले मैं यहाँ पर एक वायर को कनेक्ट कर लेता हूँ, प्लस की वायर को यहाँ पर इस तरीके से, और एक वायर को हम इस तीनों में कनेक्ट कर लेंगे क्योंकि ये तीनों माइनस की हैं। चलिए इस तरीके से ये देखिए ये तीनों में कनेक्ट हो चुकी है। देखिए अब यहाँ पर देखिए मैं इसकी लाइट को ऑन करता हूँ। चलिए देखिए लाइट्स ऑन हो चुकी हैं। देखिए आ, मैं इसको कंट्रोल कर रहा हूँ डीसी पावर सप्लाई से। और यार पावर सप्लाई में न जाने क्यों आ, ये लाइट जो जल रही है ना ये 16 वोल्ट दिखाने कि 16.8 वोल्ट से ऑपरेट हो रही है। आ, मैं पावर सप्लाई की वोल्टेज थोड़ा सा और बढ़ाता हूँ, देखिएगा। फुल ब्राइटनेस इसमें कितने वोल्ट से आ रही है ये देखिए सत्रह, हाँ सत्रह अट्ठारह वोल्ट करने से फुल ब्राइटनेस इसमें आ रही है। ये देखिए चलिए मैं थोड़ा इसकी ब्राइटनेस कम कर लेता हूँ। मैं रिफ्लेक्टर को हम लगाएंगे। आ, सबसे पहले कौन सा रिफ्लेक्टर था इसमें देखना पड़ेगा। ये वाला हो सकता है सबसे पीछे, ये वाला, और उसके बाद, उसके बाद होगा आ, आ, मुझे लगता है कि सबसे पीछे ये वाला था रिफ्लेक्टर। इसकी वजह से ना पूरे स्क्रीन पे लाइट का रिफ्लेक्शन रहता है। अभी आपको अंधेरा करके भी दिखाऊंगा कितना ज़बरदस्त ये दिखता है, ठीक है, कितना ज़बरदस्त। इसमें आप अपना नाम वगैरह लिख के ना इसको बढ़िया डेकोरेट कर सकते हैं। आ, शायद ये वाला सबसे लास्ट में हो सकता है क्योंकि ये आ, ट्रांसपेरेंट नहीं है। हाँ ये ठीक है। इसके बाद आ, ये वाला हो सकता है, उसके बाद ये वाला हो सकता है। वो लगभग हमने बहुत सारे रिफ्लेक्टर इसमें लगा दिए हैं जो इसमें लगभग लगे हुए थे। अब मैं क्यों ना इसकी ब्राइटनेस थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ। हाँ ठीक है, देखिए थोड़ा सा अंधेरा कर लेता हूँ और फिर आप देखिए कमाल, ये देखिए पूरी स्क्रीन यहाँ पर आ रही है। इसमें एक काम आप कर सकते हैं, देखिए इस तरीके से ना कुछ चीज़ कुछ लिख सकते हैं इसमें, जैसे मेरा नाम, मतलब मैंने एग्जांपल के लिए लिखा हुआ है, बाकी आप लाइक से सब्सक्राइब तो वीडियो को कर ही सकते हैं। अब मैं थोड़ा सा इसमें ब्राइटनेस बढ़ाता हूँ और सेटअप की लाइट बंद कर लेता हूँ। तो देखिए कितना ज़बरदस्त लग रहा है। तो इस तरीके से ना अंधेरे में आप इस तरीके से इसको रख सकते हैं। देखिए इसमें आप कुछ भी इमेजेस वगैरह लगा सकते हैं। आ, जैसे कि आप इसमें, चलिए उसका भी एग्जांपल दे देता हूँ। जैसे आपके पास कुछ भी इमेज है, इसको आप इस वाले के नीचे, इस वाले के नीचे लगा सकते हैं, तो ये ब्राइट करेगा पूरा, है ना, पूरा। ये देखिए, है ना, इसको हम मिटा देते हैं। देखिए कितना ज़बरदस्त ये लग रहा है। रात को ना दीवार पे अगर इस तरीके से जलेगा तो काफ़ी बढ़िया लगेगा। देखिए ये देखिए, है ना, देखिए बस लाइट का फोकस इसमें पड़ेगा इस रिफ्लेक्टर में, सबसे ऊपर वाले में, तब जाके ये इमेज ग्लो करती है इस तरीके से। देखिए ये देखिए, इसमें आप अपनी फ़ोटोज़ भी लगा सकते हैं या फिर कुछ भी ऐसी चीज़ लगा सकते हैं जो आप दीवार पर लगाना चाहें। मैं इसको बिल्कुल अपने सेटअप पे लगाना चाहूँगा, यहाँ पे कुछ अट्रैक्टिव चीज़ लिख के। देखिए काफ़ी बढ़िया ले लग रहा है। तो देखिए मैं लाइट ऑन कर लेता हूँ सेटअप का। चलिए इसको बंद कर लेते हैं। आ, हाँ, कितने वोल्ट से ऑपरेट हो रहा है मैं मल्टीमीटर से भी एक बार चेक कर लेता हूँ। मल्टीमीटर में एक्यूरेट पता चल जाएगा कितने वोल्ट से ऑपरेट हो रहा है। पावर सप्लाई में तो ये सत्रह अट्ठारह वोल्ट दिखा रहा है, बट इसमें चेक करना ज़रूरी है। ये लगभग ये पॉजिटिव ये नेगेटिव, बिल्कुल यार सोलह वोल्ट से ऑपरेट हो रहा है। अब इसमें कितनी लेयर्स होती है ये आपको दिखा देता हूँ।
तीन इसमें होती है, एक शीशा फर्स्ट फ्रंट का है और एक बैक का है, बीच में पोलराइजर है, तीन ये है, चार पाँच छः सात और दो इसमें रहता है आठ और नौ, सबसे लास्ट में जो बेस इसका ये दस, यानी कि लगभग दस लेयर्स इसमें होती हैं। और भी होती होंगी पतली सी, वो मैंने छील के या फिर खोल के नहीं देखा, बट जो विजुअली है बिल्कुल दस लेयर्स हमने यहाँ पर आपको दिखा दी हैं। तो बिल्कुल देखिए स्क्रीन पे दस लेयर्स होती हैं, फिर भी देखिए एक स्क्रीन का जो साइज़ है कितना पतला है। हाँ, ये तो थोड़ी मोटी है, वैसे स्क्रीन का साइज़ का, काफ़ी पतला होता है। दस लेयर्स इसमें लगी हुई, देखिए स्क्रीन है ना, देखिए कितनी पतली है, फिर भी ये टूट जाती है। तो देखिए मैंने आपको बिल्कुल डिटेल से आ, बिल्कुल दिखा दिया। अगर आपके मन में जिज्ञासा रही हुई तो आपको कुछ ना कुछ यहाँ पर सीखने को मिला होगा। सीखने को और कुछ मिला ना मिला, लेकिन यहाँ पर ये चीज़ ज़रूर सीखने को मिली होगी। यहाँ पर आपको लाइट जलाना तो आ ही गया होगा यार। मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर एक बार फिर से मैं समझा दूँ, इसमें जो चार पॉइंट्स होते हैं ना, एक एनोड का होता है और बाकी कैथोड के होंगे। तो एक एक पॉइंट में ए लिखा रहेगा, बाकी में के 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 लिखा रहेगा। ए का मतलब है एनोड, के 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 मतलब कैथोड, यानी कि नेगेटिव। ये पॉजिटिव का रहता है, बाकी नेगेटिव के रहते हैं। तो इसमें आप प्लस वाला जोड़ देंगे ए पे, जिसमें ए लिखा हुआ है उसमें आप पॉजिटिव वायर जोड़ेंगे, और इन तीनों को आप शॉर्ट करके इसमें नेगेटिव वायर यानी कि ग्राउंड का वायर जोड़ लेंगे। तो तीन के एक साथ अटैच हो जाएंगे, ए बिल्कुल अलग हो जाएगा, तब जाके आपके लाइट जल पाएगा। वोल्टेज आपको दिखा दिया, लगभग 16 वोल्ट से ही ऊपर ही रन कर पा रही है। तो व्यवस्था आपके पास रही तो 16 वोल्ट की तो इस तो ही इसको चलाइए, वरना मुश्किल है। चलिए मैं और थोड़ा सा वोल्टेज बढ़ा के, वैसे फुल ही कर रखी है, इससे ऊपर वोल्टेज हमारी पावर सप्लाई में नहीं है, तो इतना ही इसमें ब्राइटनेस आ रही है, बिल्कुल हाई में आपको दिखा दिया है। चलिए वीडियो को एंड करते हैं। इस वीडियो को लाइक करके शेयर कर लेना। Thank you so much watching this video.